अंबाला से कांग्रेस के सांसद varun chaudhary हमारे साथ मौजूद हैं। सर, पार्लियामेंट लगातार चल रही है, पर कल नेता विपक्ष राहुल गांधी की जिस तरीके की स्पीच रही, हर वर्ग की उन्होंने बात करी, हर धर्म की उन्होंने बात करी, एक एक उत्साह उनमें, एक जोश उनमें राहुल गांधी में देखने को मिला, एक अलग राहुल गांधी कल देखने को मिला।
देखिए, राहुल गांधी जी के अंदर कब आपने देखा कि उनके अंदर जोश नहीं है? वो हमेशा जोश से भरे रहते हैं और हम सब के अंदर भी जोश भरते हैं। वो तो हमेशा जोश में रहते हैं।
और सर, जिस तरीके से बात करें, कल वो स्पीच दे रहे थे, चाहे पीएम मोदी की बात करें, गृह मंत्री अमित शाह की बात करें, राजनाथ सिंह, सभी जो सत्ता पक्ष के मंत्री हैं उनके उठ को उठकर बोलना पड़ा, तो ये स्पीच एक पूरे देश में एक अलग मैसेज देखने को मिला है।
जी हाँ, कहीं ना कहीं उन्हें जो है विश्वास नहीं था कि उनको आईना दिखाया जाएगा उनके सामने जो है, और इसलिए उनको कहीं ना कहीं अच्छा नहीं लगा और इसलिए बार बार जो है इतनी इंटरप्शंस, शायद ही इतनी इंटरप्शंस हुई हो कि श्री राहुल गांधी जी जब बात रख रहे थे तो कभी कोई मंत्री, कभी कोई मंत्री की ये नहीं ठीक बोल रहे, ये नहीं ठीक बोल रहे। जब उनके सदस्य जब बोलते हैं तब तो उनके ऊपर से कोई बात नहीं आती, और वो तो सच्चाई बोल रहे थे राहुल जी, तो तो सच्चाई इतनी कड़वी लग रही थी, मैं नहीं समझता ऐसा क्यों हुआ।
हिंदुत्व के नाम पर भाजपा हमेशा से राजनीति करती है, चुनावों में भी मुद्दा बनाती है, पर राहुल गांधी जी कल शिवशंकर जी की बार बार तस्वीर दिखा रहे थे, तो उसको लेकर भी जो सत्ता पक्ष के नेता हैं वो विरोध कर रहे थे, वो आपत्ति जता रहे थे कि इस तरीके से आप ये तस्वीर सदन में नहीं दिखा सकते।
भी नहीं दिखा सकते तो दिखाई गई है, और श्री राहुल गांधी जी ने कहा था कि शिव जी की तस्वीर दिखाई जा रही है, भगवान शिव जी की तस्वीर दिखाई जा रही है, तो इसमें क्या गलत है?
और सर, एक आखिरी सवाल, जो आपके प्रभारी हैं दीपक बाबरिया, उन्होंने पत्र जारी किया है, जो विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए आवेदन मांगे हैं, जो इच्छुक उम्मीदवार हैं उनको आवेदन के लिए कहा है, परफॉर्मेंस के आधार पर, सर्वे के आधार पर इस पर कांग्रेस टिकट देने की बात करते हुए नजर आ रही है।
देखिए, विनेबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा तो अच्छी बात है, जैसे बाबरिया जी ने ये मांगे हैं, आवेदन पत्र मांगे हैं, अच्छी बात है। और ये साफ है कि विनेबिलिटी ही क्राइटेरिया रहेगी, जो जीतेंगे, जीत सकते हैं, जिनको सबसे ज़्यादा वोट मिल सकते हैं, उन्हीं को कांग्रेस पार्टी टिकट देगी।
सर। सर, हरियाणा में किस तरीके का माहौल देखते हैं आप, क्योंकि विधानसभा चुनाव दो महीने बाद अब विधानसभा चुनाव हरियाणा में देखने को मिलेगा?
देखिए, पूरा माहौल है, जन जन ने मन बनाया हुआ है कि आने वाली सरकार हरियाणा के अंदर कांग्रेस की बनेगी और अच्छे बहुमत के साथ बनेगी।
बहुत बहुत धन्यवाद सर Khabrain Abhi Tak से बातचीत करने के लिए। तो ये थे अंबाला से सांसद varun chaudhary, जो कि तमाम मुद्दों को लेकर Khabrain Abhi Tak से खास बातचीत कर रहे थे। मेरे सहयोगी लक्ष्य के साथ राजा पटेल, दिल्ली, Khabrain Abhi Tak.